नमस्कार दोस्तों, आज एक और video में आप सभी का स्वागत है आपका अपना चैनल Advice Express में। दोस्तों, यदि आपका बैंक अकाउंट icici bank में है तो आप किस तरीका से icici bank का इंटरनेट बैंकिंग registration करेंगे, इंटरनेट बैंकिंग चालू करेंगे, इस video में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। तो आप लोग video को अंत तक जरूर देखिएगा, साथ ही इस video को लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, आप कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और सर्च कर लीजिए icici bank. चलिए सर्च कर लेते हैं। आप यहाँ पर जैसे ही सर्च करेंगे icici bank, यहाँ पर देखिए आ जाएगा icicibank.com। आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा है लॉगिन, आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। अब आपको इस तरीका से आ जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा है login to internet banking user ID. आपको यहाँ पर icici bank का यूजर आईडी फिलअप करना है। जब आप icici bank में ऑनलाइन अकाउंट ओपन करते हैं तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी कि जो mobile number ICICI bank account के साथ लिंक है उस पर यूजर आईडी एसएमएस से आता है। यदि आपने ऑफलाइन अकाउंट ओपन किया है यानी कि ब्रांच में जाकर के अकाउंट ओपन किया है तो आपको वहां पर icici bank की तरफ से यूजर आईडी दिया जाता है। यदि आप अपना यूजर आईडी भूल गए हैं, आप यहां पर गेट यूजर आईडी पर क्लिक करके अपना यूजर आईडी मालूम कर सकते हैं। चलिए हम यहां पर यूजर आईडी फिलअप कर लेते हैं। यहां पर हमने यूजर आईडी फिलअप कर लिया है। इसके बाद नीचे में है पासवर्ड, तो आपको यहाँ पर गेट पासवर्ड पर क्लिक करना है। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर क्लिक here to proceed पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको इस बॉक्स में यूजर आईडी फिलअप करना है। चलिए फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, तो इस बॉक्स में आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर फिलअप कीजिए जो मोबाइल नंबर बैंक अकाउंट के साथ लिंक है। चलिए फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद गो पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी कि जो mobile number ICICI bank account के साथ लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आपको इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप कर देना है। चलिए फिलअप कर लेते हैं। ओटीपी फिलअप करने के बाद गो पर क्लिक करेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए जनरेट पासवर्ड करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर net banking का लॉगिन पासवर्ड बना सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड बनाने से पहले ध्यान रखना है कि आप पासवर्ड मिनिमम एट कैरेक्टर का और मैक्सिमम 28 कैरेक्टर का बना सकते हैं। इसके अलावा पासवर्ड में कैपिटल लेटर, साथ ही स्मॉल लेटर, इसके अलावा स्पेशल कैरेक्टर और नंबर शामिल होना चाहिए। यदि आपको समझ में नहीं आता है कि हम किस तरीका से यहाँ पर लॉगिन पासवर्ड बनाएंगे तो आप स्क्रीन पर दिखाए अनुसार से लॉगिन पासवर्ड बना सकते हैं। न्यू पासवर्ड में टाइप कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जैसे ही हमने पासवर्ड टाइप किया, यहाँ पर देखिए लिखा गया स्ट्रॉन्ग। इसके बाद नीचे में है कंफर्म न्यू पासवर्ड, तो जो भी पासवर्ड आपने ऊपर में फिलअप किया सेम टू सेम नीचे भी आपको फिलअप कर लेना है। इसके बाद आप गो पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आ गया you have successfully generated your ICICI bank internet banking login password. आप यहाँ पर लॉगिन now पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए icici bank के net banking में लॉगिन करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर अपना net banking का यूजर आईडी फिलअप कर लेंगे। चलिए फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर यूजर आईडी फिलअप करने के बाद नीचे में पासवर्ड, तो जो भी आपने अभी लॉगिन पासवर्ड बनाया है वह पासवर्ड यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। पासवर्ड फिलअप करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए, आप पहली बार यदि पासवर्ड यहाँ पर बनाएंगे तो यहाँ पर आपको पासवर्ड को चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए आ गया है चेंज पासवर्ड, तो आपको इस बॉक्स में टिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर पासवर्ड में आपको टाइप कर लेना है जो भी आपने अभी पासवर्ड बनाया था। तो यहाँ पर हम पासवर्ड टाइप कर लेते हैं। इसके बाद नीचे में न्यू पासवर्ड, तो जो भी आप icici bank के इंटरनेट बैंकिंग का लॉगिन पासवर्ड रखना चाहते हैं यहाँ पर वह टाइप कर लेंगे। चलिए हम लॉगिन पासवर्ड बना लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना है कि पासवर्ड आप मिनिमम एट कैरेक्टर का और मैक्सिमम 28 कैरेक्टर का बना सकते हैं। इसके अलावा पासवर्ड में कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, साथ ही नंबर और स्पेशल कैरेक्टर को शामिल करना है। आप स्क्रीन पर दिखाए अनुसार से लॉगिन पासवर्ड बना सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर न्यू पासवर्ड बना लेते हैं। हमने यहाँ पर पासवर्ड टाइप कर लिया है। इसके बाद नीचे में रीटाइप न्यू पासवर्ड, तो जो भी आपने यहाँ पर न्यू पासवर्ड बनाया है सेम टू सेम नीचे भी आपको टाइप कर लेना है। इसके बाद आप अपडेट पर क्लिक करेंगे। आप दोस्तों देख सकते हैं हम icici bank के इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपका टोटल बैलेंस शो करता है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा हुआ सेविंग्स, यदि आपका सेविंग अकाउंट है तो यहाँ पर सेविंग लिखा हुआ होगा। आप व्यू स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर अपना स्टेटमेंट देख सकते हैं। मिनी स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मिनी स्टेटमेंट शो करता है। इसके अलावा आप यहाँ पर बिल पेमेंट में इलेक्ट्रिसिटी पर मान लीजिए हम क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर कोई भी बिल पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर और भी ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि आप यहाँ पर पर्सनल डिटेल देख सकते हैं, अकाउंट की समरी देख सकते हैं। बैंक अकाउंट में जाएंगे तो यहाँ पर आपका अकाउंट डिटेल दिखाई देगा। आप यहाँ पर डिपॉजिट पर क्लिक करके एफडी आरडी के बारे में जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर icici bank के इंटरनेट बैंकिंग में जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं सारे ऑप्शन का हम सेपरेट video लाने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन में ऑल कर लीजिए।
तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग icici bank का इंटरनेट बैंकिंग registration कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग चालू कर सकते हैं। मैंने आपको कंप्लीट डिटेल में बता दिया है। आपके मन में कोई सवाल लगता है तो comment जरूर कीजिएगा। साथ ही इस video को लाइक करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।